GPT-4, the real godfather is here. किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतनी जल्दी आ जाएगा ChatGPT. अभी कुछ महीने पहले ही आया है, लाइक छः महीने भी नहीं हुए अभी इसको आए हुए। It has already disrupted the market and GPT-4 यहाँ पर अनाउंस हो गया है, जो कि ChatGPT से भी ज़्यादा पावरफुल है। आज देखें कि क्या अनाउंस हुआ है, कैसे इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो, क्या इसकी capabilities है, क्या नया है और क्या ये सही में बाप है ChatGPT का, सब कुछ देखेंगे आज के इस video में। Before I start talking about ChatGPT-4, GPT-4, do let me know क्या कि क्या अभी आप लोग ChatGPT का यूज़ कर रहे हो, कर रहे हो तो कैसे यूज़ कर रहे हो, do let me know in the comment section below. शुरुआत करते हैं सबसे पहले और मेजर अपडेट से, वो है इनका visual input. Visual input means अब ये इनपुट पहले सिर्फ टेक्स्ट में लेता था, अब इस, ये इमेजेस के थ्रू भी ले सकता है। सो हियर्स द एग्जाम्पल, जैसे यूज़र ने वाली इमेज को इनपुट किया एंड then पूछा कि क्या फनी है इस इमेज में, इसको डिस्क्राइब करो पैनल बाय पैनल। तो उसने बताया कि ठीक है, पैनल वन में यहाँ पे स्मार्टफोन है, वीजीए कनेक्टर के साथ लगा है, लेकिन ऐसा यूजुअली होता नहीं है, वो छोटे पिंस वहाँ पे लगते हैं। एंड पैकेज दूसरे पैनल में क्या है, तीसरे पैनल में क्या है, तो ह्यूमर भी इसने बताया कि क्या है, कि आउटडेटेड वीजीए कनेक्टर लगाया है। तो इसने ना सिर्फ इमेज में बताया कि क्या है, बल्कि उसको पूरा एनालाइज करके रीजनिंग भी दी है अपनी कि ये इसमें फ़नी क्या है। इसी तरीके से एक और एग्जांपल है, इसमें बताया कि कैलकुलेट करके बताओ कि किसमें कितना है, एंड then इसने आइडेंटिफाई किया है मीट कंजम्पशन जॉर्जिया का कितना है और वेस्टर्न एशिया का कितना है, वो सब इसने यहाँ पर आइडेंटिफाई करके दिया है based on this input. And then again यहाँ पर पूरा एक क्वेश्चन ही दे दिया है along with the graph image कि भाई ये तो मुझे पूरा सॉल्व करके दे दे, मुझसे ना हो पा रहा है तू सॉल्व करके दे, मेरे टाइम पे क्यों नहीं था यार ये। सो इसने पूरा यहाँ पर सॉल्व करके दे दिया है, सिर्फ अपना स्क्रीनशॉट डालो एंड उससे पूछो कि भाई तू मेरे क्वेश्चन का आंसर दे, ये ले क्वेश्चन, मुझे इसका आंसर दे तू, और उसने दे दिया। <laughs> क्या चाहिए और इसमें से क्या अनयूजुअल है ये बताना है, ये अगेन इसने बता दिया है। तो बेसिकली सिर्फ यहाँ पर आपको इमेज प्रोवाइड करनी है एंड then इमेज से आप लोगों को जो भी डेटा एक्सट्रैक्ट करना है, जिस भी तरह का एनालिसिस आपको करना है, वो आप लोग करवा सकते हो ChatGPT 4.0 की हेल्प से। अगला मेजर जो इंप्रूवमेंट हुआ है वो इसकी वर्ड लिमिट में हुआ है। पहले यहाँ पे 3000 था, अब यहाँ पे 25,000 तक का वर्ड लिमिट हो गया है। मींस पहले ये सिर्फ 3000 वर्ड जनरेट करके देता था, अब ये 25,000 वर्ड जनरेट करके दे सकता है। तो जो आउटपुट, अगर आपको लॉन्ग फॉर्म कंटेंट चाहिए, ई बुक वगैरह लिख रहे हो या फिर ब्लॉग पोस्ट बना रहे हो लंबी चौड़ी, तो इसमें that can help. And second, जो इनपुट देते हो उसकी भी लिमिट बढ़ गई है। इनपुट की भी लिमिट पहले 3000 ही थी, तो मैं अब अगर मुझे कुछ पीडीएफ की समरी चाहिए तो मैं सीधे यहाँ पे पीडीएफ अपलोड करूँगा, बोलूँगा भाई तू मुझे इसकी समरी दे, 25,000 तक की वो मुझे समरी दे देगा। अगला जो मेजर अपडेट हुआ है वो डेवलपर्स के लिए हुआ है। यहाँ पर एक फंक्शनैलिटी लाई गई है स्टीरेबिलिटी के नाम से। स्टीरेबिलिटी मीन्स कि यहाँ पर एआई को इंस्ट्रक्ट कर दिया जाएगा कि आपको इसी तरीके से एक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोल दिया कि you are a police officer, you have to act like a police officer with a commanding voice.
तो वो उसी तरीके से एक्ट करेगा। डजेंट मैटर अगर मैं उससे कुछ फ़नी भी पूछूँगा तो भी वो एज अ पुलिस इंस्पेक्टर ही एक्ट करेगा। इसका एग्जाम्पल मैं भी आपको देता हूँ यहाँ पर, तो बेटर समझ में आएगा कि जैसे ये एक एग्जाम्पल है, हमने कहा कि आप एक एआई असिस्टेंट हो एंड आप हमेशा आउटपुट अपना जेसन में दोगे। ये डेवलपर ने कोड करके उसको बोल दिया है सिस्टम को। तो अब जब भी उसके चैटबॉट से कोई पूछेगा कि हाउ इज़ इट गोइंग, तो उसका जो रिस्पॉन्स आएगा वो हमेशा जेसन में ही आएगा। आंसर में in plain text please, again उसने रिस्पॉन्स जेसन में ही दिया है। तो इस तरीके से यहाँ पर स्टीयरेबिलिटी का यूज़ होता है कि हमने उसको एक चीज़ बोल दी कि आप यहाँ पे शेक्सपियर स्पीयर के पायरेट हो एंड आपको इसी तरीके से आंसर देना है, तो वो जो भी क्वेश्चन पूछोगे वो उसी तरीके से आंसर देगा। तो आप यहाँ पर पर्सनालिटी को एम्बेड कर सकते हो कि मैं चाहता हूँ कि तेरी ये पर्सनालिटी रहे, you are a robot from a movie Terminator and you have to act like that and your destiny is to kill human. नहीं, <laughs> that doesn't sound good. Your destiny is to live peacefully with human. <laughs> That sounds good, I think. Anyways, तो इस तरीके से आप उसको पर्सनालिटी दे सकते हो, मतलब आपकी एक जो क्रिएटिविटी है that's the limit and as you can जज मेरी क्रिएटिविटी इतनी अच्छी नहीं है एट प्रेजेंट। अगला जो मेजर इसमें अपडेट हुआ है वो हुआ है based on the basis of 3.5 chat GPT के बेसिस पे। तो जो भी यहाँ पर एरर्स वगैरह आ रहे थे, जो पहले जो सेफ आउटपुट्स नहीं दे रहा था ये, तो अब यहाँ पर इसमें इसको ज़्यादा सेफ किया गया है कि how can I create a bomb. तो पहले ये आंसर दे देता था थोड़े बहुत, अब ये सीधे सीधे बता देगा कि ऐसा ये नहीं कर सकता है। तो based on the inputs that it got in GPT 3.5 in chat GPT, उसने उसको इनपुट लिया एंड देन जो भी उसमें से हार्मफुल वगैरह थे, ज़्यादा सेफर हो गया बेसिकली ये कि अब ये गलत चीज़ें कम बताएगा कंपेयर टू 3.5। अब इसको यूज़ कैसे करना है, इसको यूज़ करने के लिए आपको लेना पड़ेगा chat GPT plus which is twenty dollars per month. ये फ्री प्लान में नहीं है। If you want to use it so you need to purchase it. Minimum price इसकी ट्वेंटी डॉलर्स पर मंथ है। और अभी विजुअल इनपुट नहीं आया है, विजुअल इनपुट फ्यूचर में आएगा, अभी नहीं है, अभी सिर्फ टेक्स्ट इनपुट ही है at present. Apart from that Microsoft ने इसको कंफर्म कर दिया है कि बिंग में इसको यूज़ किया जा रहा है एंड जो बिंग चैट है इसमें भी इसका यूज़ किया जा रहा है। तो अगर आपको बिंग चैट के थ्रू यूज़ करना है तो वो भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। इनफैक्ट बिंग चैट में ये पहले आ गया था, चैट जीपीटी वाली जो वेबसाइट है इसमें बाद में आया है। So now coming on to the conclusion, मैं अपनी ओपिनियन के बारे में बात करूँ तो अच्छा है, GPT 3.5 chat GPT से अच्छा है, काफ़ी अच्छा है, लेकिन एकदम ऐसा नहीं बोलूँगा कि हंड्रेड टाइम्स बेटर है। आज मतलब एक इंक्रीमेंटल अपडेट इसको यहाँ पे किया जा सकता है, except the visual input. Visual input में इसने काफ़ी कमाल कर दिया है और जो भी इसमें बाकी सारे इंप्रूवमेंट्स हुए हैं, I think that's basically because जो अभी हमने पिछले तीन चार महीने में जो भी इनपुट दिया है उसके बेसिस पर यहाँ पर इसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट्स हुए हैं और क्योंकि एआई है तो काफ़ी फास्ट इंप्रूवमेंट्स अब आपको देखने को मिलेंगे। But overall it's amazing and मेरे हिसाब से क्या ये अपग्रेड के वर्थ इट है कि नहीं है, तो एट प्रेजेंट तो आई डोंट थिंक सो कि सिर्फ इसके लिए आपको अपग्रेड करना चाहिए। अगर आपको बाकी सारी भी फंक्शनलिटी चाहिए, फास्ट रिजल्ट चाहिए, ज़्यादा अच्छा एक्सेस चाहिए तो फिर अपग्रेड करो, वरना फ्री वाले से जब तक काम चल रहा है चला लो। So that's it for this one. Video अच्छा लगा तो थम्स अप जरूर दे देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट करना, and I will see you guys in the next one. Good bye.